Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, या फिर आप लोग डायरेक्टली टेलीग्राम पर जाके सर्च बॉक्स में DeepakYadavEducation टाइप कर सकते हो, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। वहां पर कनेक्ट होकर आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर जाना और सर्च बॉक्स में टाइप करना DeepakYadavEducation, अगेन मेरी प्रोफाइल आपको मिल जाएगी, वहाँ पे कनेक्ट होकर आप मुझसे अपनी सारी क्वेरीज को पूछ सकते हो। देन डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। जो हमारा टारगेट है उसको आज भी आप लोग को अचीव करवाना है। तो ये आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल। अब आप कहोगे सर आपने ये जो थंबनेल आज ऐसा क्यों लगाया? देखो यहाँ पर ऐसे टॉपिक के बारे में काफ़ी कम चर्चा मैं करता हूँ वैसे ही, लेकिन करनी चाहिए मेरे हिसाब से। बहुत सारे लोग यहाँ पर इस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन उनके पास होनी भी चाहिए। तो जो टॉपिक है पोर्नोग्राफी का, ये चर्चा में क्यों आया? क्योंकि लगातार बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं कि देखो जो वी आर पॉर्न यानी कि वर्चुअल रियलिटी पॉर्न को लेकर भी जो सर्चिंग है इंटरनेट के ऊपर वो काफ़ी बढ़ चुकी है। और हमने रिसेंटली भी काफ़ी सारे आर्टिकल्स कवर किए थे कोविड के टाइम पर इंटरनेट पर सर्च करने में जो पॉर्न है उसके अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो मतलब हम लोग समझने वाले हैं कि इंडिया के अंदर पॉर्न को लेकर कितने सारे लॉज देखने को मिलते हैं और क्या-क्या सज़ा हो सकती है। ये टॉपिक आपको जीएस पेपर 2 प्लस उसके साथ साथ इंटरव्यू के अंदर भी हेल्प करेगा, एथिक्स के अंदर भी हेल्प करेगा। इंटरव्यू के अंदर भी जनरली ऐसे क्वेश्चंस बन जाते हैं पोर्नोग्राफी को लेकर। तो मैं आपको बताऊंगा इंडियन लॉज क्या-क्या हैं इस चीज़ से संबंधित, प्लस पॉर्न को देखना लीगल है या इलीगल है, ये सारी चीज़ें भी हम लोग यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर कवर करने वाले हैं। प्लस के इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है। देखो ऑब्वियस सी बात है, इम्पैक्ट इसका बहुत बुरा ही पड़ता है। तो पहली चीज़ तो यहाँ पर हमेशा वही रहेगा, अगर कोई एडिक्टेड है इन चीज़ों से तो पहली चीज़ तो उसको छोड़ना ही है। ये चीज़ें ये चीज़ें यहाँ पर इंसान की लाइफ के ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं। अब हम लोग थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो जब हम लोग बात करते हैं पोर्नोग्राफी की तो जितना भी कंटेंट मैं आप लोगों को बताऊंगा बस खाली इस बात को ध्यान से सुनना। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को पीडीएफ के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को अलग-अलग न्यूज़पेपर की कटिंग से ये सारी चीज़ें पढ़ाने वाला हूँ। जैसे इंडियन लॉ की अगर हम लोग बात करेंगे तो तीन एक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि पोर्नोग्राफी को टैकल करते हैं। सबसे पहला एक्ट कौन सा है, वो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000। दूसरा यहाँ पर क्या है, दूसरा आपको देखने को मिलता है इंडियन पीनल कोड। तीसरा क्या है, तीसरा है पोक्सो एक्ट 2012। पोक्सो के बारे में काफ़ी बार पढ़ाया है, वैसे तीनों के बारे में आपको मैंने न्यूज़पेपर एनालिसिस के वीडियो में पढ़ाया है। तो पोक्सो क्या है, protection of children from sexual offences. तो ये तीन एक्ट आपको देखने को मिलते हैं जो कि डील करते हैं पोर्नोग्राफी से इंडिया के अंदर में। अब आपका एक क्वेश्चन होगा और दिमाग में आ भी रहा होगा क्या पॉर्न देखना इंडिया के अंदर लीगल है या इलीगल है? देखो मैं आप लोगों को बता दूं, इसको लेकर काफ़ी सारे जजमेंट भी हैं। अगर कोई इंसान पॉर्न को प्राइवेटली देख रहा है, प्राइवेटली का मतलब यह है कि प्राइवेट रूम के अंदर देख रहा है या फिर कोई प्राइवेट स्पेस के अंदर उस पॉर्न को देख रहा है, तो वो इलीगल नहीं है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखना, वो इलीगल नहीं है। तो इंडिया के अंदर it is not illegal to watch pornographic content in your private rooms और स्पेस। इस चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट का खुद 2015 का एक रिमार्केड केस आपको देखने को मिल जाएगा, जहां पे सुप्रीम कोर्ट मेंशन करता है कि आर्टिकल जो 21 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो यहाँ पे राइट टू लाइफ के बारे में चर्चा करता है, पर्सनल लिबर्टी के बारे में भी चर्चा करता है। तो इसी वजह से यहाँ पे जो इंसान की पर्सनल लिबर्टी है उसको यहाँ पे उससे नहीं छीना जा सकता। लेकिन यहाँ पे आपको ही पता है जितने भी राइट्स है उसके अंदर कुछ ना कुछ यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, वैसे यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। अगर कोई व्यक्ति पॉर्न देखता है, अगर प्राइवेट स्पेस प्राइवेट रूम्स के अंदर देख रहा है, तो देखो ये इलीगल नहीं है। और पहली बात तो अगर आप सोच रहे हो कि हाँ ये चीज़ें सही हैं, तो फिर देखो ये चीज़ें बहुत गलत हैं। पहली बात तो देखना ही नहीं चाहिए। अब इसके आगे की बात सुनो, तो आपने सुन लिया कि ये इलीगल नहीं है, लेकिन इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने और भी चीज़ें मेंशन कर रखी हैं कि अगर आप लोग पॉर्न देख रहे हो प्राइवेट स्पेस में, चलो ठीक है, वो इलीगल नहीं है, लेकिन अगर आप एक पोर्नोग्राफिक कंटेंट देख रहे हो जो कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी को प्रमोट कर रहा है या रेप को प्रमोट कर रहा है या वायलेंस अगेंस्ट वेमेन को प्रमोट कर रहा है, तो वो डेफिनेटली एक ऑफेंस माना जाएगा, एक वो अपराध है। चाहे आप लोग उसको प्राइवेट स्पेस में देख रहे हो, चाहे कहीं पर भी देख रहे हो, तो वो डेफिनेटली एक ऑफेंस है। ध्यान रखना इस बात को, जो कि हमारे लॉज के अंदर मेंशन्ड है। अब क्वेश्चन यह है कि पॉर्न बैन कर दी गई इंडिया में, ऐसा लेकर पहले भी बहुत सारे स्टेप्स उठाए गए। देखो हाँ बिल्कुल पॉर्न तो देखो पहले भी बैन करने के ऊपर काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए गए, लेकिन वो ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाए। इनफैक्ट 2015 में सरकार ने पोर्नोग्राफिक कंटेंट को इंडिया में बैन करने के लिए एक कदम उठाया था जो कि अनसक्सेसफुल रहा। उसके बाद 2018 में फिर से कदम उठाया, वो भी अनसक्सेसफुल रहा। लेकिन अभी देखो अभी भी बैन है, लेकिन फिर भी यहाँ पर हमारे पास लॉज ये बोलते हैं बहुत सारी जो साइट्स हैं फिर भी लोगों को मिल जाती हैं इस पोर्नोग्राफिक कंटेंट से रिलेटेड। तो इसके पीछे का यहाँ पर अब मान लो कि एक क्वेश्चन आपके दिमाग में भी आएगा कि मान लो यहाँ पर फिर भी लोगों को पॉर्न मिल जा रहा है वेबसाइट पर या फिर इंटरनेट पर, तो उसमें किसकी गलती रहेगी? तो यहाँ पे मेंशन किया जाता है देखो पॉर्न बैन कर रखा है और उसके बावजूद भी अगर यहाँ पे किसी भी एडल्ट सिटीज़न को ये पॉर्न का एक्सेस मिल जाता है, उन वेबसाइट का एक्सेस मिल जाता है, तो उसमें गलती यहाँ पर उस एडल्ट सिटीज़न की नहीं मानी जाएगी, उसमें गलती मानी जाएगी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर की, जो कि इन चीज़ों को यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहा है। तो एडल्ट सिटीज़न का कोई भी इसमें फॉल्ट नहीं रहने वाला है, ठीक है ना।
और दूसरा यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया है, बिल्कुल पूरी तरह से फोकस यह है कि देखो पॉर्न को इसलिए बैन किया जा रहा है क्योंकि इन चीज़ों के अंदर चाइल्ड पोर्नोग्राफी और वॉयलेंस अगेंस्ट वेमेन, देन यहाँ पे रेप वाली जैसी चीज़ें भी प्रमोट होती हैं। इन चीज़ों से यहाँ पर बिल्कुल दूर रहना है। अगर कोई व्यक्ति ये चीज़ें देख रहा है तो वो व्यक्ति बिल्कुल भी सेफ जगह पर नहीं है, ध्यान रखना, चाहे वो प्राइवेट स्पेस में ही क्यों ना देख रहा हो। और एक बात हमेशा और ध्यान रखना, इसको लेकर रिसेंटली भी मैंने आपको पढ़ाया था जब राज कुंद्रा वाला केस हुआ था पोर्नोग्राफी का, तो उस समय भी यहाँ पर काफ़ी सारे लॉज मेंशन ये करते हैं कि कहीं पर भी आप लोग अगर पॉर्न देख रहे हो, उसको स्टोर कर रहे हो या उसको शेयर कर रहे हो कहीं पर भी, तो वो भी यहाँ पर ऑफेंस है। आपको कहीं से कहीं तक भी इन चीज़ों को कहीं पर भी शेयर नहीं करना है, अदरवाइज़ आप नज़र में हो और आपके अगेंस्ट में यहाँ पे काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए जा सकते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, ये तो सारे लॉस हो गए, तो मतलब क्या सज़ा हो सकती है वो मैंने आपको बता दिया। अब उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि पोर्नोग्राफी का जो इम्पैक्ट है वो चिल्ड्रंस के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर कैसे पड़ता है, क्योंकि आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू से भी रिलेट हो जाएगा, क्योंकि हमारे सिलेबस में टॉपिक्स हैं issues related to children, government policies and interventions, तो यहाँ से आप लोग रिलेट कर सकते हो। तो जब हम लोग मेंशन करते हैं पोर्नोग्राफी के इम्पैक्ट के बारे में, तो सबसे पहला इम्पैक्ट आपको ही पता है, जो भी लोग इससे एडिक्ट होंगे वो पड़ता है साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट। साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट का मतलब है ये जो पॉर्न है ये डायरेक्टली बच्चे के दिमाग को अफेक्ट करेगा। इससे डिप्रेशन, एंगर, एंजाइटी या फिर मेंटल डिस्ट्रेस जैसी प्रॉब्लम्स यहाँ पे क्रिएट होती हैं। वो अपने परिवार के साथ में इनफैक्ट सोशल रिलेशनशिप को भी यहाँ पे ख़त्म कर देता है। दूसरा इम्पैक्ट सबसे बड़ा पड़ता है सेक्सुअलिटी के ऊपर। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो लोग पॉर्न को देख देख के उससे एडिक्ट होकर लोगों की जो यहाँ पर नीड्स हैं वो यहाँ पर बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं हो पाती, फिर सेक्सुअल एडिक्शन की कैटेगरी के अंदर वो चले जाते हैं, पूरी तरह से लत लग जाती है और उससे क्या होगा, डायरेक्टली ब्रेन के ऊपर अफेक्ट होता है। और इनफैक्ट यहाँ पे सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि जैसा मान लो एक व्यक्ति है जो कि ड्रग्स और अल्कोहल के एडिक्शन में है, वो यहाँ पर आप कह सकते हो ड्रग्स और अल्कोहल से के एडिक्शन से भी खतरनाक पॉर्न का एडिक्शन यहाँ पे माना जाता है। तो ये प्रॉब्लम्स, ये इम्पैक्ट देखने को मिलेंगे। फिर एक सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है बिहेवियरल इम्पैक्ट। ये आपको ही पता है, जिस चीज़ में आप ज़्यादा इन्वॉल्व रहोगे वैसी हैबिट्स यहाँ पे जो बॉडी है वो अपनाने लगेगी। तो ये जो पोर्नोग्राफी से जो भी यहाँ पर ज़्यादातर एंगेज रहता है, जो भी यहाँ पर इसको वॉच कर रहा है, तो इससे यहाँ पर क्या होगा कि वो व्यक्ति सोसाइटी में मैन को या वीमेन को एज अ सेक्स ऑब्जेक्ट देखने को देखने लगता है, ठीक है। तो ये भी एक सबसे बड़ा इम्पैक्ट है, यानी कि बिहेवियर के ऊपर एक बहुत गंदा इम्पैक्ट पड़ता है। उसके बाद देखो पोर्नोग्राफी अपने आप में आपको भी नहीं पता ही है कि ये जो चीज़ें हैं ये सेक्सुअल वायलेंस और वायलेंस अगेंस्ट वुमेन को प्रमोट करती हैं। इनफैक्ट यहाँ पर जो ये अलग अलग वेबसाइट्स लोग चला रहे हैं, इससे यहाँ पर ये लोग इतना सारा पैसा अर्न करते हैं, इससे टेररिज्म को प्रमोट किया जाता है, वायलेंस को प्रमोट किया जाता है। तो आपको ये बात भी हमेशा ही ध्यान रखनी है, अगर कोई पॉर्न देख रहा है तो वो इन चीज़ों को यहाँ पर लगातार बढ़ावा दे रहा है।
और पहली बात देखो यार, इन चीज़ों में एडिक्टेड क्यों होना, क्योंकि पता है स्पेसिफिकली इंस्टाग्राम पे भी मेरे पास ऐसे मैसेज आते हैं। अब मैं वो मैसेज लगा नहीं सकता, उस पर नाम लिखा हुआ है, उस व्यक्ति को अच्छा नहीं लगेगा कि जैसे उसका नाम लिखा हुआ है। हालांकि मैंने उसको ज़्यादा यहाँ पर अच्छे से रिप्लाई नहीं कर पाया हूँ, लेकिन यहाँ पे मैसेज जब मैंने देखा कि यार मतलब चार से पाँच मैसेज ऐसे देखने को मिलेंगे, सर मेरी एक पर्सनल प्रॉब्लम है, बता सकता हूँ? मैंने कहा हाँ यार बिल्कुल बताओ। मैं सर पॉर्न एडिक्टेड हूँ। तो यार देखो पहली बात तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा लोगों के साथ में है, और एडिक्शन पहली चीज़ तो यार पालना क्यों, क्योंकि एडिक्शन एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके ब्रेन को एक तरीके से लगातार डैमेज कर रही है। और कोई भी कह दे, देखो आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी कि मतलब बहुत सारे लोग तो आर्ग्यू भी करते हैं, आपने देखोगे बहुत सारे वीडियोस की यार पोर्नोग्राफी देखना सही है, ठीक है, ये चीज़ें सही रहेंगी, मतलब कभी-कभी देख लेना चाहिए। तो यार क्यों, ज़रूरत क्या उस चीज़ की? तो ये चीज़ें कभी भी अच्छी नहीं है, ये आपके ब्रेन को डायरेक्टली हार्म ही करेंगी। तो आप प्लीज़ इसके ऊपर बिल्कुल भी फोकस ना ही करें, या फिर एडिक्टेड हैं तो उस एडिक्शन को तोड़ने के लिए आपको काफ़ी सारे स्टेप्स उठाने होंगे। किसी भी चीज़ का जो एडिक्शन होता है उसको एकदम से छोड़ने में बहुत सारी परेशानियां डेफिनेटली आती हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ का एडिक्शन हो। वैसे यहाँ पर ये पोर्नोग्राफी का एडिक्शन देखने को मिलता है, लेकिन हर चीज़ पॉसिबल है, इसको भी यहाँ पर तोड़ा जा सकता है। आपने बड़े बड़े इंस्पायरिंग स्टोरीज़ भी पढ़ी होंगी, बड़ी बड़ी यहाँ पर जो हस्ती हैं उन्होंने यहाँ पर इन चीज़ों से निकल कर आए वो लोग। तो सबसे मेन प्रॉब्लम यहाँ पर क्या है ना, लोग इस एडिक्शन के अंदर हैं और यहाँ से बाहर नहीं निकलना चाहते। एडिक्शन से निकलने के लिए आपको पकड़नी होगी कोई दूसरी हैबिट। अगर इस चीज़ में एडिक्टेड हो तो यार कोई दूसरी हैबिट पकड़ो जो आपके लाइफ के अंदर प्रोडक्टिविटी को ऐड करे, ठीक है, कि आप मतलब कुछ कर रहे हो आगे जीवन में आगे बढ़ रहे हो। तो ये चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था। वैसे मैं बहुत कम ही बात करता हूँ ऐसे टॉपिक के ऊपर, बट इंपॉर्टेंट है। तो ये जितनी भी जो इन्फॉर्मेशन है ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा। हालांकि यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट नहीं कर पाई हूँ वो सारी इन्फॉर्मेशन, लेकिन मेरे पास है। अब जब मैंने सर्च किया इसके बारे में तो मैंने सोचा यार बताओ पढ़ाएँ नहीं पढ़ाएँ यार क्या करें। अब हुआ क्या, जब मैं यहाँ पर और इसके बारे में डिटेल में देखता हूँ तो बहुत सारे कोचिंग मटेरियल ऑलरेडी इस आर्टिकल को कवर कर चुके हैं, क्योंकि आर्टिकल जो न्यूज़पेपर में आया है ये मुझे लग रहा है दो दिन पुराना है। हाँ, यहाँ पे आप देख पाओगे ये बाईस जून का आर्टिकल है, तो ऑलरेडी काफ़ी सारे कोचिंग मटेरियल के अंदर कवर्ड हो चुका है। तो मैंने सोचा यार बिल्कुल बताना चाहिए और एक अवेयरनेस भी यहाँ पर फैलेगा इस चीज़ से संबंधित। तो ध्यान रखना, बहुत सारे इंडियन लॉज हैं जो कि यहाँ पे पोर्नोग्राफी को टैकल करते हैं, हालांकि यहाँ पर ये चीज़ें अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रही हैं, वो बात आपको अलग देखने को मिलती है। नव आते हैं अगले आर्टिकल पर। अब ये हमारा एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल होने वाला है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं तेईस जून का आपका the Hindu newspaper analysis का जो वीडियो है वो अपलोड नहीं हो पाया। अब यार मेरे थ्रोट में इतना पेन था कि मैं अपलोड ही नहीं कर पाया। जैसे ही मुझे थोड़ा भी आराम मिलता है तो सच में मैं मैं खुद चैन से नहीं बैठ पाता हूँ। और आप लोग देख पाओगे अभी इस समय मॉर्निंग में ही काफ़ी बुरी हालत थी, बट यहाँ पे थोड़ा मेडिसिन वगैरह लेकर थ्रोट को जैसे आराम मिलता है मैं तुरंत यार वर्क पे लग जाता हूँ। और अभी मेरे को आराम था तो काफ़ी हद तक मैंने थोड़ी देर तक सोचा कि वीडियो रिकॉर्ड करनी चाहिए या नहीं करना चाहिए, लेकिन फाइनली यहाँ पर जब कंटेंट मैंने तैयार किया तो मैंने जाकर इस वीडियो को फिर रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर दिया। भले ही मैं धीरे धीरे बोल रहा हूँ, आप लोगों को पता होगा। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है यार थ्रोट की, मतलब कुछ दिनों से ठीक नहीं हो पा रहा है, तो आपका कल का वीडियो रह गया, तो उसके लिए बिल्कुल ही परेशान ना होना आप लोग। जो आपके वीडियो के अंदर जो भी मटेरियल था, मतलब जो भी कल के न्यूज़पेपर के अंदर कंटेंट था, वो सब आगे मैं आपके वीडियोस के अंदर इंक्लूड करता रहूँगा, तो कुछ भी छूटेगा नहीं, उस चीज़ की जिम्मेदारी आप मेरे ऊपर छोड़ सकते हो। मेरा प्रॉमिस आपका, मैं कुछ भी नहीं छूटने दूंगा। जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट कवर हुई हैं या फिर कल के न्यूज़पेपर में निकली होंगी वो सब आपको कवर करवा दी जाएंगी, ठीक है ना। क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर मैंने मैसेजेस भी देखे कि सर कैसे पूरा होगा, तो चिंता बिल्कुल मत करो, सब मैं पूरा करवा दूंगा। वीडियोस आप लोग देख रहे हो और यहीं से आपका कवर हो जाएगा। बाकी इतने सारे लोगों के मैसेजेस आए, लोगों की इतनी सारी ब्लेसिंग्स आई, सभी लोगों को बहुत बहुत thank you. और कुछ गलत मैसेजेस भी आए, गलत मैसेज का मतलब है नेगेटिव मैसेजेस। अब यार देखो, उनके लिए मैं कुछ नहीं कह सकता, भीड़ में दो चार ऐसे होते ही हैं। अब वो लोग यहाँ पर यार मतलब सीधा बोलते हैं यार बहाना मार रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। मैं क्यों बहाना मारूंगा, सबसे बड़ी बात, मतलब ये चीज़ें देख के ना थोड़ा गुस्सा भी आता है, लेकिन फिर यार कोई नहीं, मैं सोचता हूँ एक आध तो हो गई यार सोचने वाला कि बहाना मारा है, कि बताओ मैं क्या बहाना मारूंगा इस चीज़ के अंदर। मेरे अंदर मतलब मेरे मतलब कैपेबिलिटी होती, मेरे को मैं अगर बोल पाता तो आराम से मेरे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता था। आपने कल भी देखा होगा, सॉरी परसों देखा होगा, परसों न्यूज़पेपर मॉर्निंग में नहीं आया, लोगों ने वीडियोस भी अपलोड नहीं किए थे, बहुत कम वीडियोस अपलोड हुए थे उस दिन। लेकिन यहाँ पर जब तक न्यूज़पेपर नहीं आ रहा था, लेकिन मेरी हेल्थ ठीक थी, तो मैंने उस समय पीपीटी बनाने के सोचा और पीपीटी बनाया भी। जब तक मैंने पीपीटी बनाया उसके बाद न्यूज़पेपर आया, तो मैंने मतलब वहाँ पे जब मैंने आलस नहीं किया तो मैं क्यों आलस करूँगा जब मुझे पीपीटी बनी बनाई मिल रही है तो, ठीक है। क्योंकि मुझे वैसे तो बाकी दिन न्यूज़पेपर से रिकॉर्ड करना पड़ रहा है, इनफैक्ट उस दिन मैंने पीपीटी क्रिएट करके आप लोगों के साथ में वीडियो रिकॉर्ड करके दिया है। तो यार कभी कभी ऐसे मैसेज होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा परेशान भी करते हैं कि यार कितना ही कुछ कर लो, लेकिन कुछ लोग ऐसे ही रहने वाले हैं कि हम लोग मतलब कुछ भी कर लूँ मैं, वो निगेटिव ही रहेगा उनका जो भी यहाँ पर comment रहेगा, ठीक है ना। बाकी यार मॉर्निंग में तीन बजे उठ के आप लोगों के वीडियो तैयार करता हूँ, लोग कहते हैं इतना झूठ बोल रहा है, मैं क्यों झूठ बोलूँगा यार। चलो कोई बात नहीं, जैसा भी यहाँ पर कुछ लोग सोचते हैं उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग हैं ऐसे, बाकी जो ज़्यादातर लोग हैं वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रहते हैं, इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस आते हैं। कल से मैंने इतनी सारी ब्लेसिंग्स रिसीव करी हैं कि कभी कभी मैं सोचता हूँ यार मुझे इतना सारा प्यार मिलता है इस चैनल से, इतने लोगों का सपोर्ट मिलता है इस चैनल से। चलो आगे बढ़ते हैं, आज बहुत ज़्यादा बातें हो गई हैं। <laughs> तो ये हमारा आर्टिकल है, सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, world mental health report W H O के थ्रू यहाँ पर इसके बारे में चर्चा की गई है। तो डब्ल्यू एच ओ ने ये रिपोर्ट पब्लिश करी है जहाँ पे बोला गया मेंटल हेल्थ के बारे में, लोगों की मेंटल हेल्थ कैसी है उसको लेकर डिस्कशन किया गया है।
डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। Down to earth एक one of the most important source है हमारे करंट अफेयर के लिए। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर थ्री से रिलेट कर सकते हो। सिलेबस के अंदर कुछ टॉपिक्स हैं, इश्यूज रिलेटेड टू डिसेबिलिटी और हेल्थ का टॉपिक डायरेक्टली आपके सिलेबस के अंदर दिया गया है। तो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे चर्चा में है, sorry world mental health report आई है, ठीक है। वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे तो वैसे दस अक्टूबर को मनाया जाता है, यहाँ पे हम रिपोर्ट की बात कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इस रिपोर्ट को किसने पब्लिश किया है? तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मेंटल हेल्थ यहाँ पे हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ही थ्रू पब्लिश किया गया है, ऐसे ध्यान रख सकते हो। अब इस रिपोर्ट के अंदर क्या बताया गया, डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर मेंशन किया कि देखो जो मेंटल हेल्थ से संबंधित दिक्कतें हैं दुनिया भर के अंदर वो बढ़ती हुई नजर आई हैं पिछले कुछ टाइम पे। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने मेंटल हेल्थ को, लोगों की मेंटल हेल्थ को और ज़्यादा बेकार किया है, उसको और ज़्यादा वर्जन किया है, ठीक है। तो मतलब पिछले कुछ टाइम पे सिचुएशन बेकार हुई है। मेंशन किया जाता है कि लगभग एक बिलियन के आसपास जो लोग हैं या फिर फोर्टीन परसेंट यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ एडोलेसेंट व्यक्ति आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मेंटल हेल्थ इश्यूज फेस कर रहे हैं। तो दो हज़ार उन्नीस का ये डेटा है कि लगभग एक बिलियन लोग मेंटल हेल्थ इश्यूज़ को फेस कर रहे थे। एक बिलियन जो है यह कोई कम अमाउंट नहीं है, ये बहुत बड़ा नंबर आपको देखने को मिलेगा। और इसका रिजल्ट क्या हुआ, इसका रिजल्ट ये निकला बहुत सारे लोगों ने सुसाइड्स करी और बहुत सारे लोगों की जान पचास पचास साल से पहले ही जा चुकी है। तो ये इसका एक इम्पैक्ट पड़ता है। तो ये दो हज़ार उन्नीस के अंदर था। फिर हमने देखा दो हज़ार बीस में पेंडेमिक आया, कोविड नाइन्टीन की वजह से डिप्रेशन और एंजाइटी जैसी चीज़ें लोगों के अंदर बढ़ने लगी। इनफैक्ट डिप्रेशन और एंजाइटी पच्चीस परसेंट से इंक्रीज़ हुआ था पेंडेमिक के टाइम पर। फिर उसके बाद आ, बोला जाता है कि लगभग जो डब्ल्यू एच ओ की वन नाइन्टी फोर मेंबर कंट्रीज़ हैं, इन्होंने मिलकर एक comprehensive mental health action plan को अडॉप्ट किया। ये प्लान चलाया जाएगा ताकि लोगों की जो मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं उनको ठीक किया जा सके। यहाँ पे टारगेट रखा गया दो हज़ार तेरह से दो हज़ार तीस तक का, लेकिन हुआ क्या, इस पे जब काम करने स्टार्ट किया गया तो जो प्रोग्रेसिवनेस है वो बहुत धीरे धीरे बढ़ रही थी, मतलब ज़्यादा सक्सेस यहाँ पे जल्दी जल्दी मिल नहीं पा रहा था। उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया जाता है कि देखो ये चीज़ यानी पेंडेमिक ने तो एक खतरा पहुँचाया लोगों की मेंटल हेल्थ के ऊपर, उसके अलावा इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी, बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर गरीबी आई कोविड नाइन्टीन के टाइम पर, सोशल इनइक्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है, पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी, वॉर जैसी सिचुएशन बनी है, क्लाइमेट क्राइसिस देखने को मिले हैं। तो ये सारे यहाँ पर आप देख पाओगे बड़े बड़े कारण रहे जिसकी वजह से लोगों की मेंटल हेल्थ और ज़्यादा बेकार हुई है साल दो हज़ार बीस में, ऐसा डब्ल्यू एच ओ की ये रिपोर्ट बताती है। उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया जाता है, देखो मान लो कोई जनरल पॉपुलेशन है जिसको कोई भी ऐसा मेंटल हेल्थ इशू है नहीं, तो वो व्यक्ति यहाँ पर आप कह सकते हो जो नॉर्मल व्यक्ति है जिसको कोई ऐसा इशू नहीं है, वो व्यक्ति कम से कम दस बीस साल ज़्यादा जी रहा है उस व्यक्ति से जिसको पहले से ही बहुत सारे मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं और वो मेंटल हेल्थ इश्यूज़ बढ़ते चले जा रहे हैं।
अब यहाँ पर हम लोग बात करें तो क्या इसको ठीक नहीं किया जा रहा है? मतलब लोगों की इतनी ज़्यादा जान जा रही है, लोग इतने परेशान हैं डिप्रेशन एनजाइटी से, तो इसके लिए क्या क्या कर रहे हैं देश? तो यहाँ पे देखो ऑब्वियस ही बात है, जो हाई इनकम कंट्रीज़ हैं, मतलब जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जिनके पास ऑलरेडी जिनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी है, वहाँ पे लोग रिचर देखने को मिलेंगे, लोगों के पास बहुत पैसा है, तो वहाँ पे लोग बराबर पैसा खर्च कर रहे हैं, वहाँ पे लोगों को बराबर ट्रीटमेंट मिल रहा है। हाई इनकम कंट्रीज़ में सत्तर परसेंट साइकोसिस पेशेंट्स को ट्रीटमेंट मिला है, लेकिन प्रॉब्लम किसको है? लो इनकम कंट्रीज़ को, जहाँ पे पहले से काफ़ी गरीबी है, लोगों के पास में इतना पैसा है नहीं, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी उस कंट्री के अंदर इतनी है नहीं, तो उस वाले एरिया में जो ये मरीज हैं साइकोसिस पेशेंट, उनको बहुत कम ट्रीटमेंट मिला है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। उसके बाद डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट यहाँ पर मेंशन करती है कि भाई देखो यहाँ पर हमने एक एक्शन प्लान चलाया, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, 194 कंट्रीज़ ने मिलकर 2013 से लेकर 2030 तक का टारगेट रखा कि हम लोग मेंटल हेल्थ लोगों की ठीक करा करेंगे, उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। इसमें क्या क्या करने के लिए बोला गया था, हम लोग मेंटल हेल्थ के ऊपर इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएंगे। उसके बाद यहाँ पर communities, school, work places, health care services, इन चीज़ों के ऊपर काम किया जाएगा, इन चीज़ों को और ज़्यादा मजबूत किया जाएगा, लोगों को जो मेंटल हेल्थ केयर मिल रही है उसको और ज़्यादा मजबूत किया जाएगा। ये फोकस इन एक सौ चौरानवे कंट्रीज़ ने यहाँ पर रखा था, बट हुआ क्या, इसके अंदर ये सक्सेसफुलनेस इतना ज़्यादा मिला नहीं है, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। अब क्वेश्चन ये है कि मेंटल हेल्थ होती क्या है। देखो अब मेंटल हेल्थ क्या है, ऑब्वियस सी बात है, सिंपल सी चीज़ है। मेंटल हेल्थ मतलब आपका जो स्टेट ऑफ वेलबींग है, मतलब आप बिल्कुल ठीक हो। एक व्यक्ति को पता है कि हाँ उसके अंदर क्या क्या एबिलिटीज़ है, क्या क्या क्षमता है। एक व्यक्ति ज़िंदगी में जो नॉर्मल स्ट्रेस है उससे आराम से लड़ सकता है, आराम से वो काम कर सकता है, हमारी सोसाइटी के प्रति कंट्रीब्यूशन दे सकता है, मतलब वो मेंटल हेल्थ कहलाती है। वो यहाँ पर एक व्यक्ति बिल्कुल अच्छा, बिल्कुल एक तरीके से ठीक ठाक व्यक्ति है जिसकी ये मेंटल हेल्थ। अब मेंटल हेल्थ इश्यूज़ क्या हैं? इश्यूज़ मेंटल हेल्थ वो है कि मतलब उसके दिमाग में ही ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। प्रॉब्लम्स क्या, डिप्रेशन है, एनजाइटी है, इस चीज़ को लेकर परेशानी है, वो किस चीज़ को लेकर दुखी है, ठीक है, तो वो मेंटल हेल्थ इश्यूज़ देखने को मिलेंगे। अब मेंटल हेल्थ समझ गए, मेंटल हेल्थ से संबंधित आपको बहुत सारे चैलेंजेस देखने को मिलते हैं। पता है सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? High public burden health, high public health burden. यहाँ पे बोला जाता है कि लगभग 150 मिलियन आपको इंडिया के अंदर देखने को मिल जाएंगे जिनको ज़रूरत है एक मेंटल हेल्थ केयर की। उनको दिमागी संबंधित जो भी यहाँ पर इश्यूज़ हैं उनको ठीक करने की ज़रूरत है, ऐसा यहाँ पर बोलता है इंडिया का latest national mental health survey report, जो कि 2015-16 का लेटेस्ट वाला रिपोर्ट है वो। तो मतलब अभी चैलेंजेस, सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि लोग मतलब मेंटल हेल्थ से पीड़ित हैं लेकिन उनको प्रॉपर केयर नहीं मिल पा रहा है। दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पे मेंटल हेल्थ को लेकर है, हमारे पास रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा कमी है। इसका मतलब हमारे पास जो साइकाइट्रिस्ट हैं, नर्सेस हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, सोशल वर्कर्स हैं, इनकी बहुत कमी है।
एक लाख जनसंख्या के ऊपर 0.3 साइकेट्रिस्ट हैं, एक लाख जनसंख्या के ऊपर 0.12 नर्सेज है, मतलब एक नर्स प्रॉपर भी नहीं है एक लाख लोगों के ऊपर। तो मतलब मेंटल हेल्थ को कैसे टैकल किया जा सके, तो रिसोर्सेज का अपने आप में बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलता है। ये दूसरा बहुत बड़ा चैलेंज है। अब तीसरा सबसे बड़ा चैलेंज क्या आता है? तीसरा चैलेंज आता है low financial resource allocation. Simple सा मतलब है, जब हम लोग बात करते हैं डेवलप्ड कंट्रीज़ की या दूसरे देश की, तो दूसरे देश एक काम बहुत अच्छा कर रहे हैं। अपनी कंट्री की जितनी भी जीडीपी है, that is gross domestic product, उसका एक अच्छा खासा प्रतिशत का अमाउंट जो है वो हेल्थ सेक्टर के ऊपर खर्च रहे हैं। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं स्पेसिफिकली इंडिया की, तो इंडिया अपने जीडीपी के कंपैरिजन में बहुत कम पैसा खर्चता है, ठीक है, लगभग एक परसेंट के आसपास अपने जीडीपी का खर्च रहा है, जिसको बढ़ाना होगा, क्योंकि जब तक आप लोग अपने मेंटल हेल्थ केयर या फिर हेल्थ केयर के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे तब तक कुछ ज़्यादा अच्छा खासा कुछ होगा नहीं, ये भी यहाँ पर बोला गया। तो ये सबसे बड़े चैलेंजेस देखने को मिलेंगे। उसके बाद और भी बहुत सारे चैलेंजेस आपको देखने को मिल जाते हैं, अलग-अलग बताए जाते हैं, ठीक है ना। तो उसके अलावा यहाँ पर देख पाओगे कि देखो मैंने आपको बताया ट्रीटमेंट वगैरह नहीं है, मेंटल हेल्थ बढ़ता जा रहा है, लोग यहाँ पे काफ़ी सारे गरीबी से पीड़ित हैं, उसके बाद काफ़ी सारे लोगों के पास में पैसा नहीं है, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है पैसा नहीं है, इकोनॉमिकली इनस्टेबिलिटी आपको देखने को मिल रही है। तो ये चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं मेंटल हेल्थ की जो सिचुएशन है, मेंटल हेल्थ के जो इशूज़ हैं उसको बढ़ा रहे हैं। अब मेंटल इलनेस को लेकर डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट आती है, यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया के अंदर इंडिया अपनी जीडीपी का 0.06% पैसा खर्चता है मेंटल इलनेस के ऊपर, जो कि बहुत कम है। इसको यहाँ पे कहीं ना कहीं बढ़ाने की ज़रूरत है, थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्च करने की आवश्यकता है। दुनिया भर में यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ये बोलता है कि 300 मिलियन से ज़्यादा लोग हैं जिनको मेंटल हेल्थ इश्यूज देखने को मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे इंडिया के अंदर ही बहुत सारी पॉपुलेशन जो कि आज के टाइम पर मेंटल हेल्थ इश्यूज से सफ़र कर रही है, वो यहाँ पर बोला गया। अब आपसे यहाँ पर मेंस में जब ऐसा क्वेश्चन बनेगा, बिल्कुल बन सकता है, तो आपसे यहाँ पर डेफिनेटली ये भी पूछा जाएगा कि क्या-क्या स्टेप्स है जो कि सरकार ने उठाए, क्या-क्या इनिशिएटिव्स है जो कि सरकार की तरफ से उठाए गए हैं मेंटल हेल्थ को ठीक करने के लिए। तो इसमें आपको बहुत सारे इनिशिएटिव देखने को मिलेंगे। सबसे पहला आपको इनिशिएटिव देखने को मिलेगा जिसको हम लोग बोलते हैं एन एम एच पी। ध्यान रखना, एन एम एच पी का मतलब है नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम। तो यहाँ पे जो मेंटल डिसऑर्डर की सिचुएशन है जो कितनी बड़ी है, इसको टैकल करने के लिए सरकार ने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया था, नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम को लॉन्च किया था 1982 से। उसके बाद हमारे पास संवैधानिक प्रोविजन देखने को मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर मेंशन कर रखा है किसी की भी जो हेल्थ केयर है उसका एक फंडामेंटल राइट है, और ये ऐसी बात यहाँ पे डायरेक्टली आपको आर्टिकल 21 के अंदर देखने को मिल जाती है हमारे संविधान में, ठीक है। आर्टिकल 12 से 35 तक सारे फंडामेंटल राइट्स है, तो उसमें 21 भी आपका एक फंडामेंटल राइट है, आपका एक मूल अधिकार है। तो राइट टू हेल्थ केयर का आपके पास में राइट है, तो ये भी सरकार का एक इनिशिएटिव है, ये भी इनिशिएटिव है। उसके बाद में ऐसे ही और भी बहुत सारे इनिशिएटिव चलाए गए, जैसे मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017 को लाया गया। ये एक्ट यहाँ पे गारंटी देता है कि जितने भी लोग अफेक्टेड हैं मेंटल हेल्थ इश्यूज से उनको ट्रीटमेंट दिया जाएगा और उस ट्रीटमेंट के लिए जो भी सर्विस, जो भी पैसा देगा वो सरकार की तरफ से आएगा। फिर यहाँ पर एक और स्टेप उठाया गया किरण हेल्पलाइन। साल 2020 में ministry of social justice and empowerment ने क्या किया, यहाँ पर 24 इंटू सेवन एक हेल्पलाइन नंबर को जारी किया, जिसको हम लोग किरण हेल्पलाइन नंबर से हम लोग जानते हैं। और इसमें क्या होगा कि मान लो कोई व्यक्ति है जिसको एनजाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन या फिर सुसाइड जैसे थॉट्स आ रहे हैं या कोई दूसरा मेंटल हेल्थ कंसर्न उसको देखने को मिल रहा है, वो परेशान है किसी चीज़ से, तो उसको सपोर्ट करने के लिए इस किरण हेल्पलाइन को लॉन्च किया गया था। फिर उसके बाद में एक और सरकार ने इनिशिएटिव उठाया, वो है मनोदर्पण का। अब मनोदर्पण के लिए जो हम, हमारी एम एच आर डी मिनिस्ट्री है, इन्होंने आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंडर में मनोदर्पण को लॉन्च किया। हुआ क्या, कोविड नाइन्टीन के टाइम पर लोगों को एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट चाहिए था, खासकर स्टूडेंट्स को, फैमिली मेम्बर्स को, टीचर्स को, उनकी मेंटल हेल्थ के लिए एक अच्छा खासा सपोर्ट चाहिए था। तो वो सपोर्ट प्रोवाइड करवाने के लिए मनोदर्पण प्रोग्राम को जो इनिशिएटिव है वो भी यहाँ पर सरकार ने लॉन्च किया था। तो आई होप आप लोग को यहाँ पे क्लैरिटी मिल चुकी है इस पूरे आर्टिकल के रिगार्डिंग, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रॉपर आप लोग नोट्स बना लेना, मेंटल हेल्थ क्या है वो डालना, प्लस रिपोर्ट का कुछ स्टैटिक डेटा डालना, फिर उसके बाद इनिशिएटिव लिख लेना। बस यहाँ पे आठ दस लाइन में इस टॉपिक को ख़त्म कर लेना है। आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल होने वाला है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अलग अलग एग्जामिनेशन ने डायरेक्टली यहाँ पर इस आर्टिकल से संबंधित क्वेश्चन पूछे हैं, तो उसकी चर्चा हम लोग यहाँ पर करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को बता दूँ, एक चीज़ मुझे याद आ गई है। कल आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, इनफैक्ट आपने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज किया किस चीज़ को लेकर कि सर आपने comment सेक्शन क्यों बंद कर दिया 22 जून के वीडियो पर। जो 22 जून का द Hindu newspaper analysis का वीडियो है उस पर comment सेक्शन आपने क्यों बंद कर दिया। तो मैं आपको बता दूं, देखो comment सेक्शन में इसलिए बंद करा क्योंकि बहुत से लोग हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे का मैसेज कर रहे थे। हालांकि मेरा बर्थडे 22 या 23 जून को नहीं है, ठीक है। अब यह है कि बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग है लोगों के अंदर में। मेरा बर्थडे आता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून को, 24 जून को। इसी वजह से यहाँ पर काफ़ी सारे लोग मतलब पिछले साल से ही जानते हैं, तो उन्होंने यहाँ पर पहले से विश करना स्टार्ट कर दिया। अब कल पूरा comment सेक्शन भर गया था उससे। तो क्या हो रहा था कि इंस्टाग्राम पे भी लोग रिप्लाई करने लगे, इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करने लगे हैप्पी बर्थडे का। तो बाकी सारे लोगों ने जो क्वेरीज भेजी थी ना, उनकी क्वेरीज नीचे चली जा रही थी। तो इसी वजह से मैंने यहाँ पर comment सेक्शन ही ऑफ कर दिया ताकि लोगों की क्वेरीज का मैं रिप्लाई कर सकूँ, ठीक है ना। तो इसी वजह से मैंने comment सेक्शन ऑफ किया था, बाकी और कोई बात नहीं है। बाकी आपको बताऊँगा, हाँ एक चीज़ और, 22 जून को मैंने क्या किया था, पीपीटी के मतलब जो हमारी पीपीटीज़ होती हैं उस पीपीटी में मैंने पूरा का पूरा न्यूज़पेपर एनालिसिस का वीडियो रिकॉर्ड किया था। क्यों? क्योंकि मॉर्निंग में द हिंदू न्यूज़पेपर आया नहीं था, इस वजह से पीपीटी के थ्रू मैंने कवर किया था, तो उसमें कोई इश्यूज़ नहीं है। मुझे खुद यार पीपीटी से पढ़ाना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, ये तो करंट अफेयर का वीडियो, यहाँ तो हम लोग चीज़ों को कवर कर लेंगे, बट न्यूज़पेपर में एक सेटिस्फैक्शन मिलता है जब हम लोग अखबार से चीज़ों को पढ़ते हैं। तो बाकी जो आपके आगे के वीडियोज़ आएंगे वो डायरेक्टली न्यूज़पेपर से आएंगे, तो उसके लिए कोई भी यहाँ पर दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग जैसा चाहोगे वैसा यहाँ पर चीज़ें चलती रहेंगी। चलो आर्टिकल पर आते हैं। अब ये आर्टिकल बात करता है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के बारे में, जिसको हम लोग जानते हैं एडीपी के नाम से। तो हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, हिंदुस्तान टाइम्स का ही नहीं, वेरियस न्यूज़पेपर इसको कवर कर चुके हैं। जीएस पेपर टू से इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो। इशू क्या है? इशू यह है कि हमारे पीएम ने अभी अपना एक डिज़ायर एक्सप्रेस किया है कि हम लोग जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम है, इसको मैं एडीआर बोलूँगा आगे से, सॉरी एडीपी बोलूँगा इसको आगे से। तो इस प्रोग्राम को बढ़ाने की बात की जा रही है। इस प्रोग्राम को हम लोग ब्लॉक और सिटी लेवल पर भी इंक्रीज़ करने वाले हैं। तो अभी आपने देखा होगा, अभी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आपको ये प्रोग्राम चलता हुआ नजर आता है। अब ये एडीपी है क्या? ये है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम। ये उन डिस्ट्रिक्ट्स के लिए लेकर आया गया जो डिस्ट्रिक्ट्स काफ़ी हद तक पीछे रह गए, जहाँ पे बैकवर्डनेस ज़्यादा देखने को मिलेगा या फिर गरीबी ज़्यादा है, लोग काफ़ी पीछे हैं, उस पर्टिकुलर एरिया में इकोनॉमिक इनस्टेबिलिटी ज़्यादा है। तो इसी वजह से उनको आगे लाने के लिए, वहाँ पे डेवलपमेंट करने के लिए इस एडीपी प्रोग्राम को लेकर आया गया था। तो ये जो एडीपी प्रोग्राम है इसको लॉन्च किया जनवरी 2018 में, ताकि हम लोग क्या कर सकें, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं खासकर जो काफ़ी बैकवर्डनेस में देखने को मिल रहे हैं, उनको ट्रांसफॉर्म किया जा सके। इस वजह से हम लोग इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को लेकर आए। इस प्रोग्राम के अंदर क्या होता है, एक सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर काम करते हैं। सेंटर और स्टेट लेवल पर जो प्रभारी ऑफिसर्स होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स होते हैं, ये सब मिलकर आपस में काम करते हैं ताकि एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर प्रॉपरली विकास किया जा सके, जो कि काफ़ी हद तक आप कह सकते हो बैकवर्डनेस एरिया में काफ़ी पीछे रह गए हैं वहाँ के लोग, वहाँ पे इतना अच्छा खासा पैसा नहीं है, इम्प्रूवमेंट नहीं है, डेवलपमेंट नहीं है। तो उसी चीज़ को मजबूत करने के लिए इस प्रोग्राम को चलाया गया, ठीक है ना। इतना ध्यान रखना, ये क्लियर हो गया। बाकी ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जामिनेशन पूछा गया, एसएससी, सीडीएस, एनडीए डायरेक्टली पूछा गया। डायरेक्टली हमारे पास कितने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स देखने को मिलते हैं, टोटल 117 एडी हैं, ध्यान रखना। तो अभी तक हमारे पास 117 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स देखने को मिल रहे हैं। इन डिस्ट्रिक्ट्स को आइडेंटिफाई किया गया है नीति आयोग के थ्रू, ठीक है ना। अब इस प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव वही है जैसे मैंने आपको बताया कि जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर एक प्रोग्रेस को लेकर चलना, वहाँ पर डेवलपमेंट करना। अब डेवलपमेंट जब करते हैं तो बेसिकली पांच एस्पेक्ट्स को देखकर किया जाता है। वो पांच चीज़ें क्या क्या हैं, उस पर्टिकुलर एरिया का हेल्थ एंड न्यूट्रिशन को डेवलप करना, एजुकेशन के ऊपर काम करना, agriculture and water resources, financial inclusion and skill development, then basic infrastructure को डेवलप करना। तो ये पांच एरिया ऑफ फोकस रहता है, ध्यान रखना। ये बेसिकली इन पांच चीज़ों के ऊपर किसी भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर काम किया जाता है इस एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के अंडर में। तो स्ट्रेटेजी मैंने आपको बता दिया, वहाँ पे डेवलपमेंट करना प्लस देखना कहाँ कहाँ पर दिक्कतें हैं, उस चीज़ों को इम्प्रूव करना। उसके बाद में यहाँ पर प्रोग्रेस हम लोग कैसे कर सकते हैं। अब यहाँ पे ऐसा रहेगा ना तो आपस में डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर एक रेस लग जाएगी, कॉम्पिटिशन लग जाएगा, इनकी रैंकिंग तैयार की जाएगी, कौन से डिस्ट्रिक्ट्स ने बेटर परफॉर्म किया है। तो इससे क्या होगा, वो जो डिस्ट्रिक्ट है वो स्टेट का, हमारे नेशन का बेस्ट डिस्ट्रिक्ट बनकर निकल कर आएगा। तो ये प्रोग्राम बेसिकली इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स के बीच में एक कंपटीशन भी क्रिएट कर देता है कि हम हम आगे निकल कर दिखाएंगे। तो ये इसकी खासियत आपको देखने को मिल जाती है। और भी बहुत सारी खासियत है। खासियत यह है कि वहाँ पे हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट है वो मिलकर काम करती हैं। वो मैंने आपको एज it is ये सारी चीज़ें अभी थोड़ी देर पहले ही बताई हैं, वो रिपीटेड आपको देखने को मिल रही हैं। लेकिन साथ ही साथ आप ये भी देख पाओगे ये जो प्रोग्राम है ये काम करता है स्वाट टेक्निक के ऊपर। ये स्वाट प्रिंसिपल्स क्या है ध्यान रखना। स्वाट की फुल फॉर्म है स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट। ठीक है, ये आपने बिजनेस स्टडीज़ में ही पढ़ा होगा बहुत पहले। तो स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज, थ्रेट यहाँ पे चर्चा करता है। उसका उस एरिया का स्ट्रेंथ क्या है, उसकी वीकनेस क्या, अपॉर्चुनिटीज़ क्या, उसको खतरा क्या है, ये चीज़ों को एनालाइज करना, फिर उसको प्रॉपरली मैनेज करना। और उसके बाद यहाँ पे जो प्रोग्राम है ये मोस्ट रिव्यूड प्रोग्राम है बाय पीएम। हमारे प्राइम मिनिस्टर इस प्रोग्राम का बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखते हैं। और उसके बाद में ये जो आइडिया है, बेसिकली ये जो मतलब इस पूरे प्रोग्राम को लेकर आने का आइडिया है, इसको, इसके बारे में लोगों को पता चला है, लोग भी यहाँ पर इसको आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं और आने वाले टाइम पर भी इसको अप्रिशिएट किया जाएगा। That is why यहाँ पर इस हम लोग जो हमारा एडीपी प्रोग्राम है इसको हम लोग एक थोड़े बड़े लेवल पर लेकर जाने की सोच रहे हैं। अब डिस्ट्रिक्ट लेवल से इसको हम लोग ब्लॉक लेवल पर, सिटी लेवल पर, पूरे शहर के लेवल पर लेकर जाएँ तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। ठीक है ना। तो I hope आप लोगों ने यहाँ पर इस चीज़ों को समझ लिया है। बाकी इस प्रोग्राम का एक मेजर फोकस रहता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ। ठीक है, अब देखो यहाँ पर कोई भी एरिया है, अब मैं आपको एग्जैक्टली बताऊँ तो दुनिया भर में काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने अपना गोल रख रखा है। कब तक का गोल है? 2030 तक। उन देशों को क्या करना है, 2030 तक ये 17 गोल को अचीव करना है। 17 गोल जैसे कि अपने एरिया से, अपने देश से गरीबी ख़त्म करनी है, भुखमरी ख़त्म करनी है, अच्छी हेल्थ लेकर आनी है लोगों के लिए, क्वालिटी एजुकेशन लोगों को देना है, जेंडर इक्वालिटी होनी चाहिए, साफ़ पानी लोगों को मिले, अफोर्डेबल एनर्जी लोगों को मिले, इकोनॉमिक ग्रोथ हो वहाँ पे, इंडस्ट्रियल इनोवेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़े, जो इनइक्वालिटी असमानता है वो कम हो जाए, सस्टेनेबल सिटीज़ बने। ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हो कि कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन को बढ़ाया जाए, क्लाइमेट को लेकर एक्शन लिया जाए। ठीक है, तो यहाँ पे मैरीन वाटर के ऊपर काम किया जाए। तो ये सारे आपको यहाँ पर 17 के 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स देखने को मिलते हैं। तो जो हमारा एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम है वो बेसिकली इन डेवलपमेंट गोल्स के ऊपर भी फोकस करता है, वो यहाँ पर कहने का मतलब है। तो news क्या है, इस प्रोग्राम को हम लोग बढ़ाकर एक सिटी और ब्लॉक लेवल पर लेकर जाने वाले हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल से। तो इसके बारे में आर्टिकल कवर किया गया है। I hope आप लोग को इस आर्टिकल के रिगार्डिंग एक पूरी की पूरी क्लैरिटी मिल चुकी है। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप वीडियो का इंपॉर्टेंस देख रहे होंगे।
ये आर्टिकल ऐसे आर्टिकल हैं जो कि हर एक वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है, सारे ऑथेंटिक आर्टिकल हैं। क्वेश्चन आपसे बनते हैं तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो के और साथ ही साथ द हिंदू के ऊपर आराम से फोकस करके आप पढ़ सकते हो। पढ़ोगे तो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के लिए तो डेफिनेटली मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ सारे करंट अफेयर मैं कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इस वीडियो का भी काफ़ी इंपॉर्टेंस बन जाता है, ठीक है। तो एक आर्टिकल ये आता है, यहाँ पे चर्चा की जा रही है अगेन एक रिपोर्ट के बारे में। रिपोर्ट का नाम है रिन्यूएबल 2022 ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट। तो ऑब्वियस ही बात है, यहाँ पे रिन्यूएबल वर्ड है तो ये बेसिकली बात करता है रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में। रिन्यूएबल एनर्जी कौन सी एनर्जी है? जो कि हम लोग सोलर पैनल से जनरेट कर रहे हैं, हवा से जनरेट कर रहे हैं, ठीक है, जिससे कोई पोल्यूशन नहीं हो रहा है, वो हमारी रिन्यूएबल एनर्जी है। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर 2 और 3 दोनों से रिलेट कर सकते हो। तो इशू क्या है? इशू यहाँ पर यह है, रिन्यूएबल 2022 ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट को अभी रिलीज़ किया गया था। किसके थ्रू? इसको रिलीज़ किया गया है रिन्यूएबल एनर्जी पॉलिसी नेटवर्क के थ्रू, ध्यान रखना। अब इन्होंने यहाँ पर बताया है कि भैया देखो, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर कौन-कौन से देश ने क्या-क्या काम किया है, इसके अंदर क्या-क्या है। इसके अंदर देखो, इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए बहुत सारे साइंटिस्ट, सरकारी डेटा, बहुत सारे डेटा कलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर यह रिपोर्ट तैयार की गई है। इस रिपोर्ट के अंदर मैंने आपको बताया ना, यहाँ पे बता रखा है कि बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं, कौन-कौन से देश हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है, लोग यहाँ पे जो बिजली उत्पन्न कर रहे हैं वो पोल्यूशन फ्री है, ठीक है, लोग कितना एनर्जी इंडिपेंडेंस की तरफ बढ़ चुके हैं, तो उस प्रकार की आपको रैंकिंग देखने को मिलेगी। जैसे कि यहाँ पर आइसलैंड, आइसलैंड एक टॉप ही कंट्री बना है, आइसलैंड के अंदर रिन्यूएबल शेयर सबसे ज़्यादा है, मतलब वो एक ऐसा देश बन चुका है जहाँ पर सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है। क्योंकि जब आप लोग एक पर्टिकुलर एरिया ये देखते हो कि अगर आप लोगों को अभी के टाइम पर इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करना है तो इस बिजली को बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, कोयले को जलाना पड़ेगा। कोयला जलाओगे, जितना ज़्यादा कोयला जलाओगे उतनी आपकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। लेकिन रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर यहाँ पर यह है कि आप लोगों को सन की एनर्जी चाहिए, सोलर पैनल से यहाँ पर आप लोग को एनर्जी मिल जाती है। उसके बाद में विंड में यहाँ पे आप लोग देख पाओगे जो विंड मिल है उनसे एनर्जी मिल जाती है। तो ये कुछ आपको देखने को मिलता है रिन्यूएबल एनर्जी के फ़ायदे। तो इसी को लेकर रिपोर्ट है कि कौन से देश ने रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर क्या-क्या उखाड़ा है। इंडिया ने बहुत कुछ उखाड़ा है, इंडिया ने बहुत कुछ किया है रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में, वो आपके साथ में अभी मैं डिस्कस करूंगा जो भी इस रिपोर्ट ने मेंशन किया है। लेकिन जब हम लोग दुनिया भर का ओवरव्यू देखते हैं तो ये रिपोर्ट एक क्लियर वार्निंग देता है कि भाई देखो, जो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन है वो अभी भी प्रॉपर हो नहीं रहा है। अभी हम लोग प्रॉपरली यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ नहीं रहे हैं, काफ़ी कुछ करने की आवश्यकता है। हालांकि यहाँ पे बहुत सारे देशों ने अपना एक टारगेट सेट कर रखा है। अभी जो पिछले साल नवंबर 2021 में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज ग्लासगो के अंदर जो समिट हुआ था, वहाँ पे 135 कंट्रीज़ ने एक प्लेज लिया था, प्रॉमिस किया था कि हम 2050 तक क्या करेंगे, net zero green house gas emission की तरफ बढ़ेंगे, पोल्यूशन हम लोग कम से कम करेंगे।
<coughs> ठीक है ना, तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद मेंशन किया गया कि जितने भी देश आपको ये देखने को मिलेंगे, जिसमें से बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं, लगभग 36 के आसपास ऐसी हैं, उनका टारगेट ये है कि हम लोग 100% रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ जाएं। बहुत सारे देश तो ऐसे देखने को मिलेंगे जो कि प्रॉपरली रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ चुके हैं, ठीक है, मतलब कि वो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर ही आज के टाइम पर डिपेंडेंट है। अब इस रिपोर्ट ने इंडिया को लेकर क्या क्या मेंशन किया है इसको डिस्कस कर लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम लोग भारत की परफॉर्मेंस के बारे में चर्चा करते हैं तो पहला पॉइंट मेंशन किया गया इंडिया की जो रैंक है साल 2021 में रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन के मामले में, यानी कि कितने सोलर पैनल इंस्टॉल हुए, विंड मिल्स कितने इंस्टॉल हुए, तो रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन के मामले में भारत की रैंक तीसरी देखने को मिली है साल 2021 में। पहले नंबर पर चाइना, दूसरे नंबर पर रशिया, तीसरे नंबर पर इंडिया। फिर यहाँ पे बोला जाता है साल 2021 में भारत ने लगभग 843 मेगावाट का हाइड्रो पावर कैपेसिटी ऐड किया है अपने यहाँ पर, और अभी हमारे पास जो टोटल कैपेसिटी है वो लगभग 45.3 गीगावाट की हो चुकी है। इतनी एनर्जी हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करके जनरेट कर रहे हैं। उसके बाद इंडिया यहाँ पर साल 2021 में दूसरा लार्जेस्ट मार्केट बना है पूरे एशिया में सोलर फोटोवोल्टिक सेल्स का, यानी कि सोलर जो हमारे पैनल्स होते हैं उसका एक सबसे बड़ा मार्केट बना 2021 में। उसके साथ साथ इंस्टॉलेशन के मामले में बात करें तो यहाँ पर मतलब आप देख पाओगे इसमें जर्मनी और हमने बहुत सारी कंट्रीज़ को ओवरटेक कर दिया है। इंडिया की जो रैंक है, जब आप लोग पूरे टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी में देखोगे, मतलब विंड पावर में, अभी तक हम लोग सोलर पावर में बात करते हैं, अब बात करते हैं विंड पावर में, ठीक है, तो विंड पावर कैपेसिटी में भी अगेन इंडिया जो है दुनिया भर में तीसरे नंबर पर आता है। पहले नंबर पर चाइना है, यूएस है, उसके बाद जर्मनी को ओवरटेक करते हुए भारत यहाँ पर तीसरे नंबर पर आ चुका है। तो सोलर एनर्जी में भी हम लोग काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, प्लस विंड एनर्जी में भी हम लोग काफ़ी आगे आ चुके हैं, तो आप लोग इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखना। अब बात आती है कि इंडिया ने इतना कुछ किया तो क्या-क्या हम लोगों ने स्टेप्स उठाए हैं अपने यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट करने के लिए, वो भी एक टॉपिक आ जाता है। तो सबसे पहला स्टेप उठाया गया है नेशनल सोलर मिशन का। तो नेशनल सोलर मिशन का एक स्टेप उठाया गया जहाँ पे हमने 100 गीगावाट का सोलर एनर्जी जनरेट करने का अपना एम्बिशन रखा है। उसके बाद में विंड एनर्जी रिवॉल्यूशन नाम का एक इनिशिएटिव उठाया गया। फिर उसके बाद में नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी, मतलब ये देखो यार इनिशिएटिव है, इसके नाम आप लोग पढ़ सकते हो, मैं भी नाम ही यहाँ पर रीड करूँगा, इससे अच्छा आप लोग भी इसको पढ़ सकते हो। आपको जो है ये पीडीएफ के अंदर इंक्लूड करके मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा। उसके बाद इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसके बारे में कितनी बार मैंने आपको पढ़ा रखा है। स्मॉल हाइड्रो पावर ये इनिशिएटिव है, national hydrogen energy mission, production link incentive scheme, ये सारे आपको इनिशिएटिव देखने को मिल जाते हैं। इन्हीं इनिशिएटिव के माध्यम से भारत ने आज के टाइम पर रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोडक्शन को बढ़ाया है। अब क्वेश्चन यह है कि रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ते बढ़ते इंडिया ने क्या क्या चैलेंजेस को फेस किया। तो सबसे बड़ा चैलेंज आता है कि देखो हमारे पास बहुत सारी ऐसी जो डिस्कॉम कंपनीज हैं, डिस्कॉम कंपनीज क्या होती हैं, जो कि यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं। ये लोग क्या करती हैं, बिजली को खरीदती हैं और उसके बाद में यहाँ पर आपके घर तक पहुँचाती हैं। तो हमने देखा सबसे बड़ा चैलेंज क्या है, डिस्कॉम कंपनीज़ के पास में प्रॉपर फाइनेंस नहीं था, इनको पैसों के ऊपर काफ़ी बड़ी कमी देखने को मिली है, इनके पास पैसों की कमी है, स्टेट गवर्नमेंट ने प्रॉपरली उनको पे नहीं किया। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर ये देखने को मिल जाएगी। दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है किस चीज़ को लेकर, करंट टाइम पे क्या हो रहा है ना कि हमारे पास जो भी सिचुएशन है, खासकर रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर जो बड़े बड़े ग्रिड हैं वो बढ़ चुके हैं। तो जब हमारे पास जो कैपेसिटी बढ़ चुकी है तो यहाँ पे क्या होता है, कभी-कभी हमें इसको स्विच ऑफ भी करना पड़ता है। तो हम लोग स्विच ऑफ करते हैं ताकि यहाँ पे जो हमारा ग्रिड है वो प्रॉपरली ऑपरेट कर सके। तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है कभी-कभी कुछ वेदर कंडीशंस, कुछ बेकार सी वेदर कंडीशंस क्रिएट हो जाती हैं जिसकी वजह से हमें इनको स्विच ऑफ करना पड़ जाता है। तो यहाँ पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी है, ठीक है ना। उसके बाद में देखो जैसे रिन्यूएबल एनर्जी में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है ना यार, सन है, सन से आप एनर्जी जनरेट कर रहे हो। अब यहाँ पर ज़्यादातर जब सनलाइट मिलेगी नहीं तो उससे भी यहाँ पर काफ़ी सारी प्रॉब्लम होंगी, एनर्जी प्रॉपर जनरेट हो नहीं पाएगी, ठीक है ना। फिर उसके बाद इसका एक इम्पैक्ट आपको एनवायरनमेंट पर भी देखने को मिल जाता है। अब आपको वो एनवायरनमेंट पे क्या इम्पैक्ट होगा, ये तो रिन्यूएबल एनर्जी है, ये तो पोल्यूशन बिल्कुल नहीं करेगी, तो एनवायरनमेंट पे तो कोई इम्पैक्ट पड़ना नहीं चाहिए, बिल्कुल सही बात है। लेकिन इस रिन्यूएबल एनर्जी को जो भी जनरेट कर रहे हैं इसके लिए इक्विपमेंट्स लग रहे हैं, सोलर पैनल है ना, उसके बाद ये प्लास्टिक के विंड मिल्स, सोलर पैनल्स, ये सारी चीज़ें बनाई जा रही हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो क्या हो रहा है, इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जब हम लोग इन इक्विपमेंट्स को बना रहे हैं तो बनाते वक्त भी काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन हो जाता है, तो कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट का इम्पैक्ट, एनवायरनमेंट के ऊपर भी यहाँ पर इसका इम्पैक्ट पड़ता है। उसके बाद वीक ट्रांसमिशन ग्रिड, अगर हम लोग बात करें, देखो हमारा प्लान यह है कि हम लोग बड़े बड़े सोलर ग्रिड्स को बनाएं, लेकिन क्या हो रहा है कि देखो क्या होता है, काफ़ी जब दूर हो जाते हैं, मतलब कि जो हमारे पास रिन्यूएबल एनर्जी के मामले में क्या हो रहा है ना, जो रिमोट एरियाज़ हैं, ऐसे एरिया जहाँ पे लोग पहुँच नहीं पा रहे हैं, या बड़ी बड़ी शहर हैं जहाँ पे कंजम्पशन ज़्यादा हो रहा है, वहाँ से काफ़ी दूर एरियाज़ आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। मतलब तो जब दूर है ना तो इससे क्या होता है, जो ट्रांसमिशन है, मतलब जो एक तरीके से इलेक्ट्रिसिटी पहुँचाई जा रही है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है। एग्जाम्पल देखो, एक हम लोग प्लान स्टार्ट कर रहे थे कि हम लोग एक बहुत बड़ा सोलर प्रोजेक्ट लगाएंगे लेह के अंदर, लद्दाख के अंदर, लेकिन उसको कैंसिल कर दिया गया क्योंकि यहाँ पर जो ट्रांसमिशन स्ट्रक्चर है, मतलब कि एक जगह से उस इलेक्ट्रिसिटी को कैसे हम लोग सब जगह पर पहुंचाएंगे, वो ट्रांसमिशन स्ट्रक्चर बहुत कमज़ोर है। तो कभी पर मान लो एक प्लांट लगा दिया आपने, अब प्लांट लगा के उस इलेक्ट्रिसिटी को पहुंचाना भी तो है सभी जगह पर, जब तक पहुंचाओगे नहीं तब तक क्या फ़ायदा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का। तो इसको पहुंचाने वाला जो आपको ग्रिड इंफ्रास्ट्रक्चर ये देखने को मिलता है, जैसे यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी बनी, ट्रांसफार्मर तक गई, उसके बाद खंभे तक आई, उसके बाद आपके घर तक पहुंची। तो ये जो ग्रिड सिस्टम है बेसिकली वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है।
ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। एक और सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, इंडिया की डिपेंडेंसी। अभी क्या है, सोलर एनर्जी को जनरेट करने के लिए सोलर पैनल चाहिए होते हैं, सोलर फोटोवोल्टिक सेल्स चाहिए होते हैं। तो इंडिया दूसरे देशों के ऊपर डिपेंडेंट है। हम लोग उन सोलर पैनल्स को इंपोर्ट करते हैं, सोलर फोटोवोल्टिक सेल्स को हम लोग इंपोर्ट करते हैं अलग अलग देशों से। तो एक सबसे बड़ा कंसर्न ये देखने को मिल जाता है। उसके बाद एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि जो स्किल्ड पर्सन है, जिनको एक प्रॉपर नॉलेज हो इस पूरे के पूरे सेक्टर की, वो स्किल्ड पर्सन आपको कम देखने को मिल जाएंगे। एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम और आती है कि हम लोग जब भी कोई विंड एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं या सोलर पावर प्लांट लगा रहे हैं, विंड प्लांट लगा रहे हैं, तो इसके लिए इन्वेस्टमेंट बहुत भारी मात्रा में चाहिए होता है। तो ये भी एक सबसे बड़ा चैलेंज हम लोग को देखने को मिलता है कि हम लोग प्रॉपर इन्वेस्टमेंट के मामले में भी थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं, ठीक है ना। तो ये आपने रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में सारी बातें जान ली हैं। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। बैम्बू ड्वेलिंग बैट के बारे में चर्चा कर रहे हैं, ये आपको चमगादड़ दिख रहा होगा, काफ़ी चर्चा में है, इंपॉर्टेंट है। द हिंदू ने इस आर्टिकल को पब्लिश किया है, जीएस पेपर थ्री से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। साइंटिस्ट ने भी डिस्कवर किया bamboo dwelling bat. Bamboo dwelling का मतलब है ये बांस के ऊपर रहने वाला चमगादड़ है। ये कहाँ पे पाया गया? मेघालय के अंदर जो नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसके पास में ही ये बैट पाया गया है, चमगादड़ पाया गया है। तो ये जो नई स्पीशी है बैम्बू ड्वेलिंग बैट की, इसका नाम है ग्लाइस सॉरी ग्लाइस्क्रॉपस मेघालयनस, इसका नाम है मेघालयनस से नाम से ही पता चल रहा है मेघालय के अंदर ये पाया गया है। बैम्बू के इंटरनोड्स में रहता है। इंटरनोड्स मतलब ये रहा एक बांस और इसके बीच वाला ये ये वाला हिस्सा में आपको ये चमगादड़ रहता हुआ नजर आएगा, ठीक है। छोटे साइज़ का होता है, ब्राउन कलर का है, इसकी जो बैली है वो यहाँ पर येलो सल्फर कलर की देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। और ये जो डिस्कवरी हुई है ये यहाँ पर थिक थम्ड बैट है। थिक थम्ड बैट का मतलब यह है कि जब इसका आप लोग यहाँ पर पैर देखते हो तो कुछ इस प्रकार से बने हुए हैं कि ये स्मूथ सरफेस पर भी आराम से बैठ सकता है, स्मूथ सरफेस पर भी आराम से ये रह सकता है। तो बैम्बू जो है एक स्मूथ सरफेस है, वहाँ पे आराम से रहता हुआ नजर आता है, ठीक है। तो थिक थम्ड बैट की प्रजाति ये मिली है। इससे पहले हमारे पास और भी चार पांच प्रजाति मिली हुई हैं, जे इक्वेलिस, जी जेवनस, जी बेसोफिलस और उसके बाद जी टाइलोपस। ये चार और प्रजातियां आपको देखने को मिल जाती हैं जो कि अलग अलग एरिया में पाई गई हैं। बट मेघालय के अंदर अभी ये वाली नई प्रजाति पाई गई है, तो इसके बारे में ध्यान रखना, ठीक है। अब ये कहाँ पे पाई गई है? नोगाई खाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के पास में ही पाई गई है ये स्पीशी। और वहीं से रिसेंटली एक और प्रजाति पाई गई थी, एक और चमगादड़ पाया गया था जिसका डिस्क की तरह पैर था, गोल सा पैर था, ठीक है। उसका नाम था यहाँ पर यूडिस्कोपस डेंटिकुलस। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। तो बहुत सारी अलग अलग प्रजातियाँ पाई जा रही हैं चमगादड़ की, वो यहाँ पे बताया गया। जब हम लोग दुनिया भर की बात करते हैं तो दुनिया भर में लगभग तेरह चौदह सौ से ज़्यादा स्पीशी मतलब प्रजातियाँ देखने को मिल जाती हैं चमगादड़ की। बहुत सारी बीमारियां भी लेकर बैठे रहते हैं चमगादड़। आपने देखा होगा कोविड को लेकर भी बवाल है कि यहाँ चमगादड़ से ही फैला है।
जब हम लोग बात करते हैं भारत के अंदर कितनी इस प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं चमगादड़ की, तो इस नई डिस्कवरी के साथ में जो एक नई डिस्कवरी ऐड हुई है, इसी के साथ में इंडिया जो है स्टैंड कर जाता है 131 पर। तो भारत के पास में टोटल 131 प्रजातियां देखने को मिल जाती हैं इन चमगादड़ की। बाकी मेघालय एक ऐसा एरिया है जहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रजातियाँ मिलती हैं, लगभग 131 में से 67 जो स्पीशीज़ हैं वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेघालय के अंदर देखने को मिल जाती हैं। मेघालय के अंदर क्यों मिलती हैं? क्योंकि मेघालय का अपना खुद का वेजिटेशन बहुत यूनिक सा है, वहाँ का क्लाइमेट कंडीशन ऐसा आपको देखने को मिल जाएगा कि वो पेड़ के लिए और जानवरों के लिए हेवन है। यहाँ पर पेड़ जानवर के लिए आप कह सकते हो बहुत अच्छी जगह मानी जाती है मेघालय, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करें मेघालय में आपको बहुत सारी केव गुफाएं देखने को मिल जाती हैं। इनफैक्ट पूरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के अंदर अलग अलग गुफाएं हैं जो कि यहाँ पे कहीं ना कहीं इन चमगादड़ के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बन जाती है। अभी रिसेंटली हमने देखा था मेघालय के अंदर केव ड्वेलिंग बैट्स भी बड़े हैं, यानी कि जो गुफा में रहने वाले चमगादड़ हैं उनकी जनसंख्या भी बड़ी है। और गुफा में रहने वाले चमगादड़ में जो मेन कॉमन चमगादड़ है मेघालय में वो है हॉर्स शू बैट और लीफ नोज्ड बैट्स, ठीक है। तो ये भी ध्यान रख सकते हो। मेघालय कहाँ पर है? तो ये पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया का मैप है। मेघालय आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, असम के नीचे यहाँ पर आपको शिलोंग देखने को मिल जाएगा। बहुत सारी जगह है मेघालय में जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बारिश भी होती है। इंडिया के वेटेस्ट प्लेसेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इनफैक्ट दुनिया के बहुत सारे वेटेस्ट प्लेसेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है, ठीक है ना। बाकी मेघालय के नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के पास में ये प्रजाति पाई गई है, तो इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में भी जान लो, ये क्योंकि क्वेश्चन बन जाते हैं। ये सेंचुरी सिचुएटेड है राईभाऊ डिस्ट्रिक्ट के अंदर, लाइलट विलेज के पास में यहाँ पर ये डिस्ट्रिक्ट है, वहीं पर ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी प्रेजेंट है। और एक मतलब आप कह सकते हो मेघालय का एक बहुत अट्रैक्शन सा प्लेस आपको ये देखने को मिल जाता है। ये सेंचुरी कहाँ पे देखने को मिलती है? ईस्टर्न हिमालयाज़ में आपको ये देखने को मिल जाती है। इस सेंचुरी में अलग अलग प्रकार के आपको जानवर देखने को मिलते हैं, जैसे कि रॉयल बंगाल टाइगर, उसके बाद clouded leopard, Indian bison, Himalayan black bear, इस प्रकार से और भी कई सारे जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं। जब आप लोग मेघालय का मैप देखते हो तो ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हुआ, यहाँ पर असम के नीचे ये मेघालय हुआ। तो मेघालय में आप लोग देख पाओगे इस पर्टिकुलर एरिया में ये आपको नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिल जाती है, ठीक है ना। आगे आते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारे जानवर इस वाले एरिया में पाए जाते हैं। जानवर के साथ साथ बहुत सारी बर्ड्स भी पाई जाती हैं। बर्ड्स में कुछ रेयर प्रजातियां हैं, ठीक है। मणिपुर बुश क्वेल है, रूफस नेक्ड हॉर्नबिल है, ब्राउन हॉर्नबिल है, तो इस प्रकार की यहाँ पर बर्ड्स भी पाई जाती हैं। बाकी मेघालय की और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर अभी हमने नोंगखाइलम के बारे में पढ़ा, उसके बाद आता है Siju wildlife sanctuary, then Narphur wildlife sanctuary, then Baghmara pitcher plant sanctuary, then Nokrek national park. तो ध्यान रख सकते हो इसके बारे में, सभी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ये था आज का हमारा डिस्कशन। I hope आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा है, बहुत सारी जानकारी आप लोगों ने इस वीडियो से प्राप्त करी है। नाउ इसी के साथ हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त करेंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। जो हमारा टारगेट है टू के प्लस लाइक्स का, I hope आप लोग उसको अचीव करवाओगे। देखो यार, आप लोग आजकल वीडियो को जो टारगेट रखा जाता है वो अचीव नहीं करवाते हो, तो आप लोग इतना तो कर ही सकते हो यार कि आप टू के लाइक्स पहुंचा दो, एक मोटिवेशन मिलता है, प्लस वीडियो भी यार आगे बढ़ता है। यूट्यूब का कुछ इस प्रकार से एल्गोरिथम है कि हम लोग भी जो वीडियो वगैरह है इसको और ज़्यादा यूट्यूब प्रमोट करता है, तो इससे और ज़्यादा काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है ना कि सब तक पहुँचेगा तो इससे यहाँ पर और मोटिवेशन मिलेगा। I hope आप लोग यहाँ पर इसको समझ गए होंगे। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।